अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. तो कैसे हो आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ, मज़े में हूँ। और मैं यहाँ पे स्टार्ट कर रही हूँ और रात के बज रहे हैं नौ और फ्रेंच फ्राइज़ मैं फ्राई कर रही थी और यहाँ पे मेरे Husband का birthday है तो नॉर्मल से एक जुगाड़ किया हुआ है। ये चॉकलेट भाई ने लेकर आए हुए थे, तो यहाँ पे मैं कुछ ट्राई करने की कोशिश कर रही हूँ। मुझे भी नहीं पता क्या बनेगा ये लास्ट में। तो ऐसी चॉकलेट्स रख दिए थे और उसके ऊपर डाल दिए थे चॉकलेट सिरप और चॉकलेट सिरप के हेल्प से मैंने यहाँ पे लिखा था हैप्पी birthday जान। और वैसे भी बारह बजने के बीस मिनट थे अभी, तो यहाँ पे मैं बनाना स्टार्ट किया हुआ है और मैंने सोचा कि जैसे भी बनेगा जो भी बनेगा अल्हम्दुलिल्लाह कर देते हैं, क्योंकि अब इतना टाइम हो, हो चुका है, कौन ला के देगा मेरे लिए केक वगैरह। तो इसीलिए मैंने सोचा चलो अभी कर लेते हैं, कल कल देख लेंगे कल कल क्या करना है और क्या नहीं करना है। तो यहाँ पे मतलब चॉकलेट सिरप की हेल्प से मैं बनाने की कोशिश कर रही हूँ, देखते हैं ये कैसे बनता है। आप लोग भी ऐसे कुछ ट्राई करें, कभी किसी का birthday हो और कुछ आपके पास घर पे ना हो चॉकलेट्स हो, तो आप लोग ऐसे ही बना के कुछ ना कुछ प्रेजेंट कर सकते हो। यहाँ पे भर भर के वापस से मैंने चॉकलेट सिरप डाल दिया है। सब कुछ डालने के बाद माशाल्लाह कैसे लग रहा है आप लोग कमेंट करके बताइए ये वाला। और उसके बाद मैं जा रही हूँ अंदर, आप लोग देख लेना।
Happy birthday to you.
क्या लायो?
उठो उठो, दिखाओ पक्का।
ऑब्वियसली।
ये जुगाड़ है, यस कट करना है। <laughs> Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear John, happy birthday to you.
और यहाँ पे थोड़ी बहुत सेलिब्रेशन हो गई है। चॉकलेट कट करने की कोशिश कर रहे थे नाइफ की हेल्प से, बट वो चॉकलेट है तो नहीं हो रहा था, कोई नहीं। ओके, तो ऐसे हम लोगों ने इंजॉय किए। उसके बाद मुझे भाई का कॉल आ गया था कि वो आने वाले हैं घर पे इनके लिए केक लेकर, तो मैंने इनको नहीं बताया बट और इनके लिए मैंने लेकर आई थी दो शूज़, तो मतलब इनके साथ ही गई थी, तो मेरे पास कोई था नहीं आइडिया कि मैं इनके लिए क्या लूँ। तो मैं यही सोच रही थी जो ऐसी चीज़ लूँगी जो इनके लिए यूज़फुल हो, डेली यूज़ में आए। तो मेरे पास आइडिया के हिसाब से यही था शूज़, क्योंकि इनको वैसे भी शूज़ बहुत पसंद है। पर्सनली इनको शूज़ का कलेक्शन के रखने की आदत है, तो वैसे ही मैंने सोचा चलो शूज़ ही बेटर होता है। तो इनको लेकर गई थी साथ में, शॉप के बाहर इनको रुकाई थी, मैं अंदर चली गई थी क्योंकि मेरे पास ऑप्शन नहीं था, मैं अकेली तो जा नहीं सकती थी, तो इनको लेके जाना मेरे लिए ज़रूर। शॉप वाला ये सीन था, वहाँ पे लेडीज़ और जेंट्स दोनों भी थे, तो मैंने इनको कहा था कि मुझे लेना है मेरे लिए, तो उसके हिसाब से मैं ले मतलब गई थी अंदर, तो मैंने इनके लिए लेकर आई थी। वो चीज़ बहुत अच्छी लगी। खैर यहाँ पे भाई आ चुके थे, तो भाई ने उनके लिए केक और कुछ गिफ्ट था वो लेकर आए हुए थे। तो यहाँ पे मैं केक बताती हूँ आपको। माशाल्लाह केक भी बहुत प्यारा था और उनको भी चॉकलेट केक पसंद है, मुझे भी चॉकलेट केक पसंद है। तो ये रहा इनके नाम का Asif और ये केक है। तो
Happy birthday dear Asif, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
लगा हुआ ज़्यादा पूरा।
अब वापस से लगेगी लगता।
पहले भाई ने खिलाए थे इनको, बट वो क्लिप रिकॉर्ड नहीं हुआ है। तो खैर यहाँ पे फिर मैं इनको खिला, मैं इतने नींद में थी, पता नहीं क्यों मुझे नींद बहुत ज़्यादा आ रही थी। मेरी आंखें यहाँ पे सूजी सूजी सी लग रही होगी। इनको फेस पे लगाना केक बिल्कुल नहीं पसंद, बट फिर भी मैंने लगा दिया था। <laughs> चिढ़ जाता है क्योंकि स्किन ख़राब हो जाती है करके। तो यहाँ पे सेलिब्रेशन हो चुका था। उसके बाद भाई ने बोले थे चलो मैं गिफ्ट देता हूँ और फटाफट पहन के देख लेना। तो यहाँ पे गिफ्ट पहले ओपन करने लगे हैं और माशाल्लाह बहुत क्यूट सा हुडी था और एक्चुअल में माशाल्लाह बहुत ज़्यादा पसंद आ गया था इनको। उन्होंने भाई को यही बोले कि कल मैं यही पहनूंगा मॉर्निंग में, तो माशाल्लाह इन्होंने यही पहने हुए थे कल। बहुत प्यारा लग रहा था और एक्चुअली कलर भी बहुत प्यारा था। और सुबह का हम लोग ने नाश्ता वगैरह कर लिए थे। उसके बाद मैं यहाँ पे बारह बजे कांदा जो था उसको फ्राई करने के लिए रख रही हूँ, क्योंकि मुझे बिरयानी बनानी थी। और आज मैं जो बिरयानी बनाने वाली स्पेशल इनके लिए, जो इनकी फेवरेट है Chicken tikkabiryani, तो मैं वो बनाऊंगी। और gulabjamun जो इनको बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैं वो भी बनाने वाली हूँ। पर्सनली मैं सेकेंड टाइम बना रही हूँ।
gulabjamun. तो देखते कैसे बनते हैं, जैसे बनेंगे अल्हम्दुलिल्लाह उनको पसंद ही आ जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने गोल्डन फ्राई करने के लिए रख दिया इसको। चलो मैं आपको बस मसाले बताती हूँ जो जो मैं आज मसाले यूज़ करने वाली हूँ यहाँ पे। और यहाँ पे था धनिया पाउडर, अदरक लहसुन का पेस्ट, लाल मिर्च, कॉर्नफ्लावर और मैदे का आटा, ये सब कुछ था। अभी आपको ढाई किलो चिकन के हिसाब से यहाँ पे मैंने लिया अदरक लहसुन और तीन चम्मच और दही डाल दिया है। और ये जो था ना ज़ीरा पाउडर और हल्दी आपके हिसाब से डाल देना। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच डाल दिया हल्दी। तो मतलब जो भी है ना आप लोग अपने हिसाब से डाल देना, जो भी मटेरियल आप लोग यूज़ करते हो उसके हिसाब से। और जो था गरम मसाला, फिर रेड चिल्ली पाउडर, फिर यहाँ पे डाला मैंने कॉर्नफ्लावर और जो मैदा था ना मैंने वो भी डाला है। मतलब दोनों भी एक दो दो चम्मच करके डालना है क्वांटिटी के हिसाब से। और ये जो था ना काले मीरे पाउडर जो डाल दिया, फिर ये ये था चिकन टिक्का मसाला वो भी डाल दिया है मैंने एक चम्मच। और यहाँ पे मैंने दो अंडे डाले हुए हैं इसके अंदर। आप लोग आपके हिसाब से डालना क्वांटिटी के हिसाब से। और फिर उसके बाद फूड कलर ऐड किया है। फूड कलर देखो कैसा होता है, पहले मिक्स करना है, अगर आपको कम लगता है ना फिर से ऐड करना है। हाथ क्लीन होने चाहिए, उसके बाद मिक्स करना है वो भी अपने हाथ की हेल्प से अच्छे से, क्योंकि हाथ से ही अच्छे से मिलता है मसाला। तो मैंने यहाँ पे अच्छे से उसको मिक्स किया है। और थोड़ा सा ऐसा लगता है आप लोगों को फूड कलर नहीं है तो आप लोग वापस से भी ऐड कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। फिर यहाँ पे मैंने ऊपर से ऐड किया है नमक, दो चम्मच ऐड करना है। तो वापस से उसको मिक्स करना है। फिर यहाँ पे नींबू का जो जूस होता है मैंने वो डाल दिया है। यहाँ पे तीन नींबू मैंने ऐड करके डाले हुए थे। तो अच्छे से इसको वापस से मैंने मिक्स किया है। तो आप लोग इसमें टेस्ट करके देख लेना अभी कि मतलब आ, सब कुछ सही है या नहीं। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे सब कुछ सही था तो फिर एक ट्रांसफ़र किया था दूसरे टोप में और उसको रख दिया था मैंने फ्रिज में। और मैं दोपहर में इसीलिए बना रही हूँ, दो टाइम की हो जाएगी सुबह शाम की, क्योंकि हम लोग जाने वाले हैं बाहर। हम लोग जाएंगे दरगाह शुआपुर, तो इंशाल्लाह देखते हैं। तो इसलिए मैं अभी बना रही हूँ क्योंकि रात में उतना टाइम नहीं रहेगा और जो भी रात में सेलिब्रेशन रहेगा तो वो सारी चीज़ें उसी में बिज़ी हो जाऊँगी, तो मैं मैं, मैं खाना नहीं बना पाऊँगी। तो इसीलिए मैंने अभी से बना के रख दिया। अभी रख रही हूँ यहाँ पे फ्रिज में इसको कवर करके दो घंटे के लिए तो मैंने उसको एक्चुअली कवर किया था। उसके बाद यहाँ पे मतलब कवर करके रख दिया था फ्रिज में। और ये gulabjamun का जो पैकेट था हम लोग ने डी मार्ट से लेकर आए हुए थे और उस पर लिखा हुआ था हंड्रेड gulabjamun बनते हैं। तो उसमें से मैंने हाफ़ यूज़ किया हुआ है, हाफ़ पैकेट जो होता है वो यूज़ किया हुआ है। फिर मैंने एक बड़े से टोप में उसको निकाल दिया है। और यहाँ पे मैंने साइड में सोचा कि पहले चाशनी जो होती है ना उसको रख दूँ, तो शक्कर डाल के चाशनी बनाने के लिए यहाँ पे रख दिया था। और साइड में चिकन जो है ना एक साइड में रख दिया है, ऐसी मतलब बॉईल करके रखने का सोच रही थी, तो वो एक साइड में चिकन है जिसको मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया है। और यहाँ पे जो है इलायची जो है पाँच छः इलायची मैंने लिया है और उसको कूट के उसमें डाल दूँगी। ये मैंने डाल दिया है इसके अंदर। फिर यहाँ पे मैंने एक कप दूध लिया है और थोड़ा थोड़ा गुनगुना दूध करके मतलब ज़्यादा गर्म नहीं करना है, थोड़ा सा गर्म होना चाहिए दूध। और उसके हिसाब से आप लोग एक कप के हिसाब से थोड़ा थोड़ा करके डालना है। जैसे जैसे आपको लगता है वैसे वैसे आपको यूज़ करना है दूध को। और यहाँ पे पूरा एक कप जो दूध था पूरा यूज़ हो चुका था और ये बहुत अच्छे से सॉफ्ट बन चुका है। और आप लोग ना एक चीज़ की नोटिस करना, जब हम लोग जैसे इसका एक गोल पेड़ा बनाते हैं ना, जब आपके हाथ में ना ऑयल छूटता नहीं है ना, तब तो समझना कि हाँ ये रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे मेरे हाथ में ऑयल खुद से निकल रहा था। तो मैं अपने हिसाब से बड़े बड़े बना रही हूँ छोटे छोटे नहीं बनाऊँगी, क्योंकि उतना टाइम नहीं है मैं छोटे छोटे बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैं बड़े बड़े बना रही हूँ, जितने बनेगा चलेगा, क्योंकि यहाँ पे मैं बड़े बड़े ही बना रही हूँ। छोटे gulabjamun ना दिख के नहीं आते, इसलिए मैं यहाँ पे बड़े ही बनाऊँगी, क्योंकि फटाफट फिनिश हो जाए। वैसे मैं और यही है और कोई है नहीं तो हम लोग के हिसाब से बहुत ज़्यादा हो जाएँगे। तो जो ऑयल मैंने पैन में निकाल के रखा हुआ था फ्राई के लिए, अनियन के लिए, वो फ्राई हो चुके थे। उसके बाद वही ऑयल में मैं यहाँ पे gulabjamun को पहले फ्राई कर रही हूँ। देखते ही कैसे होते हैं। मैं तो ये पैकेट तो फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि मैं जो वाला, जो यूज़ करती थी वो वाला अभी मेरे को मिला नहीं तो मैं ये वाला यूज़ करने लगी यहाँ पे। तो देखते इसका रिज़ल्ट क्या होता है। और ना मेरे मतलब मुझे ना ऐसा डर लग रहा था कहीं ये जल ना जाए। मतलब टाइम बहुत कम था और इसमें ना ऑयल ज़्यादा गर्म हो चुका था। और इसमें थोड़े से खुल गए थे बट don't worry चाशनी में ना बराबर हो जाते हैं वो उसके अंदर। तो ये माशाल्लाह ये बन चुके थे। तो मैंने इसको निकाल दिया था और यहाँ पे चाशनी भी बन के रेडी हो चुकी है। तो वो टोप में से मैंने ट्रांसफ़र किया था ये टोप में चाशनी के लिए। और थोड़ा सा ना हम लोग को क्या करना है, पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे रख के चाशनी के अंदर ही उसको थोड़ा सा कुक करना है gulabjamun को। तो थोड़ा सॉफ्ट हो जाते हैं और अंदर तक चली जाती है चाशनी उसकी। तो मैंने वैसे ही किया, पाँच मिनट मैंने उसको कुक किया, उसके बाद मैंने बंद करके और ढक के कवर करके रख दिया था उसके बाद। यहाँ पे मेरी गोल्डन फ्राई हो चुकी है। फिर यहाँ पे मैंने बिरयानी के लिए भी अलग से पानी निकाल के रख दिया था। और ज़ीरा ज़ीरा, दालचीनी, इलायची, लौंग, ये सब कुछ मैंने इसमें डाल दिया है। ऑयल डाल दिया है, हरी मिर्च डाल दिया है, नमक ऐड करना है। यहाँ पे मैंने लिया है दो किलो चावल मतलब टू के जी है ये। उसके बाद पानी जोश आ चुका है। फिर जो अक्के गर्म मसाले जो थे मैंने वो निकाल दूँगी इसके अंदर से, क्योंकि वो मुँह में आ जाते हैं और इनको पसंद भी नहीं है। ओके तो मुझे ना कमेंट आया था कि ये दीदी आप चावल वो वाले क्यों यूज़ करते हो? ओके तो बिरयानी के चावल मैं इसलिए यूज़ नहीं करती हूँ मतलब ये बिरयानी वाले ही चावल है, बट ये छोटे वाले चावल है। और जो बासमती जो लंबे वाले चावल होते हैं वो हम लोग को उतने पसंद नहीं आते, क्योंकि वो हम लोग खाने के लिए बैठ जाते हैं ना, उससे बहुत जल्दी पेट भर जाता है। तो मेहमान वगैरह आएँगे तो उसके लिए भी हम लोग नहीं यूज़ करते, क्योंकि हम लोग को ना ऐसा मन करता है कि मेहमान भी आए ना और पेट भर के खाना खा के जाए, ना कि मतलब वो ऐसा हो जाता है एक दो प्लेट में ना इंसान खा के बस कर देता है। और ये वाले जो चावल है ना, तीन चार प्लेट तो आराम से खाता है इंसान, क्योंकि माशाल्लाह बहुत टेस्टी बनते हैं चावल ये। आप लोग भी बनाना कभी ये वाले चावल चाहिए तो इसका मतलब ये वाले राइस का नाम है अब्बा हुजूर, तो आप लोग एक बार ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे मैंने वापस से जो चिकन रख दिया था दो घंटे के लिए, उसको निकाल के फ्राई करने लगी हूँ। फ्राई करना ज़रूरी है, चिकन टिक्का तभी तो बनेगा। पूरा ढाई किलो चिकन है ना, मैंने सबको फ्राई किया था और एक्चुअल में ना मुझे ऐसे भी अच्छा लग रहा था खाने में, बहुत टेस्टी लग रहा था। तो इनको तो वैसे ही मतलब खाना अच्छा लग रहा था। तो यहाँ पे मेरी राइस एक अखनी जो होती है ना वो बन चुकी थी, तो मैंने उसको पानी निकाल दिया है। जैसे पूरा चिकन फ्राई हो जाता है ना, फिर साइड में एक टोप लेना है, उसके अंदर ऑयल डालना है, तेज़ पत्ता और दालचीनी, आपके पास जो भी आप लोगों को गरम मसाले डाल सकते हो। तो मैं ज़्यादा गरम मसाले ऐड नहीं करूँगी। तेज़ पत्ता, दालचीनी, अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने ये डाल दिया इसके अंदर और उसको फ्राई करना है। फिर उसके जो टमाटर थे, दो टमाटर मैंने कट करके डाल दिए हैं और जो बिरिस्ता मैंने बनाया था वो भी डाल दिया है इसके अंदर। एक्चुअल में इसमें ज़्यादा बिरिस्ता तो लगता है मसाला बनाने के लिए। और नमक आपके हिसाब से डालना है। यहाँ पे मैंने दो चम्मच मैंने भर के नमक ऐड किया था, टमाटर थोड़े से सॉफ्ट हो जाए इसीलिए। और थोड़ी सी हल्दी ऐड किया है। फिर यहाँ पे धनिया पाउडर ऐड किया है। फिर गरम मसाला मैंने अभी जस्ट बनाया था, मैंने वो भी ऐड किया है, दो चम्मच डाला है उसके अंदर। और उसको ना हाई फ्लेम पे रख के मैं बना रही हूँ, ठीक है। तो वो जो दही जो मैंने उसके अंदर डाला था वो वो कितना था, दस रुपये का था, मतलब पाव में से भी कम। और ये इसमें जो डाला है मैंने ये पूरा पाव से डाला है। और यहाँ पे डाला है पुदीना, भर भर के पुदीना डाला हुआ है। वैसे मुझे पुदीना अच्छा लगता है इसके अंदर। तो जो अपने जो फ्राई किए हुए जो चिकन थे फिर वो ऐड करने हैं। और थोड़ा सा आपको ऐसे लग रहा है कि ग्रेवी चाहिए तो आप लोग उसके अंदर पानी ऐड कर सकते हो। अदरवाइज़ आपको ग्रेवी नहीं चाहिए तो आप लोग पानी नहीं ऐड करना है इसके अंदर। तो यहाँ पे मुझे ग्रेवी चाहिए थी तो मैंने इसमें पानी डाल दिया था थोड़ा सा, मतलब हाफ गिलास मैंने पानी ऐड किया था इसके अंदर। मतलब मसाला थोड़ा अलग दिख रहा है कलर, तो आप लोग को क्या करना है, इसमें थोड़ा सा फूड कलर ऐड करना है तो मसाला और वो सेम हो जाएगा। और रेड चिली पाउडर आपके पास हो तो आप लोग वो भी ऐड कर सकते हो आपके हिसाब से। तो फिर यहाँ पे मैंने पहले ऑयल डाल दिया टोप में और उसके बाद जो राइस थे बॉईल किए हुए वो राइस डाल दिए हैं। अच्छे से नीचे से कवर करना है पूरा राइस, एक लेयर बनानी है। उसके बाद जो आप मसाले की लेयर डाल देनी है। फिर आप लोग आप यहाँ पे ना दो लेयर भी बना सकते हो, तो मैंने एक ही लेयर बनाया है क्योंकि ज़्यादा ना क्वांटिटी में ना चिकन हाथ में आएगा जब अपन निकालते हैं सर्व करने के टाइम पे। तो यहाँ पे मैंने मतलब पूरा एक ही लेयर में उसको अच्छे से कवर किया है। और यहाँ पे थोड़ी सी धनिया पत्ता डाल दिया है और गरम मसाला वापस से ऊपर से ऐड किया है। आप लोग बिल्कुल भी स्किप ना करें गरम मसाला ऐड करना। और जो कांदा था वो भी डाल दिया उसके अंदर। और उसके बाद यहाँ पे इसके ऊपर राइस डाल देनी है। इनफ है, बस यही करना है आपको। और ऑरेंज कलर का मैंने फूड कलर ऐड किया है। और जो ऑयल था मेरे पास, जो फ्राई किया हुआ जो ऑयल था, वही जो मैंने यूज़ किया है, वही डाल दिया इसके अंदर। और थोड़े से बचे हुए मैंने इसके ऊपर कांदे वो डाल दिए हैं, वापस से धनिया पत्ता ऐड किया, उसको अच्छे से कवर करना है। तो माशाल्लाह ये रेडी हो चुका है। ट्रस्ट मी गाइस, आप लोग एक बार तो ज़रूर ट्राई करें ये वाली Recipe, और बहुत इजी है, बहुत जल्दी बन जाती है। और आराम से आपके घर में कोई बच्चे बच्चे होते हैं ना, तो वो लोग भी बहुत शौक़ से खाएंगे। मतलब माशाल्लाह बहुत अच्छी लगी, मेरे Husband को बहुत ज़्यादा पसंद आ गई थी ये वाली बिरयानी। तो आप लोग भी chickentikkabiryani एक बार ज़रूर ट्राई करें। देख रहे हो आप लोग, मेरा टोप पूरा ख़त्म होने के लिए आ गया था। ये रात का रात का चीज़ है कि मैंने सोची आप लोगों को शेयर करूँ, तो ऐसा हो गया था। तो यहाँ पे gulabjamun बहुत कम थे क्योंकि उन्होंने खा के ख़त्म कर दिए थे। gulabjamun को वैसे बहुत पसंद है। यहाँ पे मैंने दो ड्रेस निकाल के रख दिए हैं, येलो एंड ग्रीन। तो यहाँ पे मैंने सोचा कौन सा पहनूँ, तो यहाँ पे मैंने ग्रीन वाला पहना हुआ था क्योंकि ये ट्राउज़र के साथ में अच्छा लग रहा था। तो इंशाल्लाह मैं आपको रात में बताती हूँ कि ये मैंने पहन के कैसा लगा। और जो भी है इस मतलब ये बहुत प्यारा था, ये मेरे ससुराल से आया था मुझे, तो बहुत क्यूट लग रहा है ये वाला। ओके तो गाइज़ आज का vlog आपको कैसे लगा कमेंट करके बताएं, और मेरी Recipe कैसी लगी प्लीज़ आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं, एक बार ज़रूर ट्राई करें और फैमिली के साथ में ज़रूर शेयर करें। ओके, अल्लाह हाफिज़, take care, subscribe my channel.